न्यूजीलैंड ये एक ऐसा देश है जहां पे करप्शन ना के बराबर है। ईमानदारी की रैंकिंग में न्यूजीलैंड का सबसे पहला नंबर लगता है। ईमानदारी के मामले में इंडिया न्यूजीलैंड के आसपास भी नहीं है। सही में न्यूजीलैंड की जितनी तारीफ करो उतनी कम है। रिसेंटली उन्होंने एक और बेंचमार्क प्रस्तावित किया है। अपनी आने वाली जनरेशन की हेल्थ का ख्याल रखते हुए न्यूजीलैंड में सिगरेट्स बैन कर दी गई है। दूसरी तरफ इंडिया में क्या हो रहा है तो लोक प्रतिनिधि विधानसभा में खुलेआम गुटखा चबाते हुए पकड़े जा रहे।
गुटखे की ऐसी तलब कि ये विधायक जी भूल गए कि ये विधानसभा में बैठे हैं।
जब नेताजी से इसके बारे में जवाब मांगा गया कि आप विधानसभा जैसी पवित्र जगह पे बैठ के अपनी जुबान केसरी कैसे कर सकते हो, तो इसके जवाब में भाई साहब नेताजी के तेवर तो देखो।
उसमें सुपारी है और कुछ नहीं है, टबैको नहीं, निकोटीन नहीं, और उसको खाने के बनाने विधानसभा में नहीं खाना, ये भी हमको मालूम है।
क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा।
कुछ ऐसा ही इंसिडेंस बिहार में भी देखा गया। कैंसर दिवस, <laughs> कैंसर के खिलाफ जनजागृति चल रही थी और भाई साहब नेता लोग स्टेज पे ही पुड़िया खोलना शुरू कर दिए।
जेडीयू सरकार ने बिहार में तंबाकू पर प्रतिबंध लगाया है, लेकिन जेडीयू की रैली में मंच पर बैठे मंत्री और विधायक खुलेआम तंबाकू चबाते दिखे।
जब सरकार में बैठे लोग ही ऐसे कानून की धज्जियां उड़ाएंगे तो भला आम जनता से कोई क्या उम्मीद करे।
तो इसमें इतना काहे बाउंडर कर रहे हो, छोटी सी जिंदगी है भाई, थोड़ा मिठास तो जरूरी है ना।
बोलो जुबां केसरी।
अब कुछ पॉलिटिकल पार्टी के कट्टर भक्त बोलेंगे कि ये तो बहुत पुरानी क्लिप है, अब ऐसा कुछ रहा नहीं है, अब सब सुधर गए हैं। ऐसे लोगों के लिए दिखा रहे विकास 2.0 की क्लिप
कि हमने एक ऐसा जनरल खो दिया है जो थिंकिंग जनरल था।
इसको देख के साफ साफ जाहिर हो रहा है कि जो भी विकास हो रहा है दारू में ही हो रहा है।
मेरे दिमाग से जितनी बार मैं उनसे मिला हूँ उसका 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 जो सेंटिमेंट है ना वो मेरे दिमाग से नहीं निकल रहा।
यह जाने माने न्यूज चैनल के गोदी मीडिया एंकर, जिनके प्राइम टाइम जो हिंदू मुसलमान वाले टॉक्स होते हैं, जिन पे जनता आंख मूंद के विश्वास करती है, दारू पी के एंकरिंग कर रहे हैं। मतलब
जो भी विकास हो रहा है दारू में ही हो रहा है।
अब कुछ भक्त आके इसकी इस हरकतों को भी जस्टिफाई करते हुए एक्सप्लेनेशन देंगे कि यार आप ये भूल जाओ कि इसने शराब पी रखी है, आप इसकी भावनाओं को समझो। हाँ, रिसेंटली एक सरकारी ऑफिसर ने जो बोला था कि दारू पीने वाला इंसान कभी झूठ बोल ही नहीं सकता, जो भी बोलता है बिल्कुल दिल से बोलता है। पर्सनल एक्सपीरियंस से बोला था ना उसने।
हमारा खुद का अनुभव है कि दारू पीने वाला सही बोलता है, झूठ नहीं बोलता।
हम एक ऐसे देश में रह रहे हैं ना जहां पे अगर सरकार ने ठान ली ना कि हमें गुटखा बंदी करनी है या हमें शराब बंदी करनी है, तो बस एक रात काफी है वो सरकार गिराने के लिए। नहीं नहीं, ऑपोजिशन नहीं, लोग ही गिरा देंगे ऐसी सरकार।
जो भी विकास हो रहा है दारू में ही हो रहा है।
हाँ, कभी कभी मुझे जनता की मेंटालिटी पल्ले ही नहीं पड़ती, फिर चाहे वो सरकारी ऑफिसर हो, कोई नेता हो या आम जनता में से एक सर्वसामान्य इंसान हो। एक सिंपल से वैक्सीन के एग्जाम्पल से समझाता हूँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए।
तो करना परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से।
अगर अभी भी आपने कोई भी कोविड वैक्सीन का एक भी डोज नहीं लिया हो या फिर आपका सेकंड डोज पेंडिंग हो और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आने वाले कुछ दिनों में अपन प्लान करके सेकंड डोज भी ले लेंगे, तो ऐसे में ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हो सकता है आपको ऐसी वैक्सीन चुभा दी जाएगी ना जिसकी एक्सपायरी डेट या तो नज़दीक आ चुकी है या वो वैक्सीन ऑलरेडी एक्सपायर हो चुकी है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अभी अभी दो दिनों पहले मैं मेरे दोस्त को लेके एक वैक्सीनेशन सेंटर गया था वैक्सीन दिलवाने के लिए। तो ऐसे में मुझे एक सर्कुलर आगे किया गया। उस सर्कुलर में मेंशन किया हुआ था कि हमारे पास जो भी बैचेस है वो सारे एक्सपायर्ड हो चुके हैं, लेकिन गवर्नमेंट्स के रिसेंट अपडेट्स के मुताबिक ये अपन एक्सपायरी एक्सटेंशन कंसिडर कर सकते हैं आने वाले जून 2022 तक। तो भले ही वो एक्सपायर्ड है फिर भी अपन एडमिनिस्टर कर सकते हैं। तो अब आप सोचो कि आपको क्या करना है। हमने कहा कि दो दिन का टाइम दो, हम सोच के आपको बता देंगे। अरे बरोबर है ना यार, मतलब पैसे तो पूरे देंगे तो एक्सपायर्ड उसका है छुपाएंगे। हाँ ये बात बिल्कुल सच है कि Covaxin और Covishield के कुछ बैचेस एक्सपायर्ड हो चुके हैं। तो ऐसे में भारत सरकार ने CDSCO से बात करके वैक्सीन की एक्सपायरी डेट को एक्सटेंड करा लिया है, ऑन पेपर अप्रूव करा लिया है। बेसिकली आप ये नोटिस देख सकते हो कि किस तरीके से Covishield, Covaxin और ZyCoV-D जो कि अभी तक लॉन्च हुई भी नहीं है, आने वाले कुछ दिनों में उसका भी वैक्सीनेशन शुरू हो जाएगा, उसकी भी एक्सपायरी डेट बढ़वा के ली है। जब Mandaviya सर जो कि अपने हेल्थ मिनिस्टर साहब है सेंट्रल गवर्नमेंट के, उनसे इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने इसके पीछे दो रीजंस बताए। एक तो यार पूरी दुनिया में ये सारी कोविड वैक्सीन है ये इमरजेंसी यूज लिस्टिंग के अंडर आती है, इस पे इसकी shelf life पे अभी भी रिसर्च चल रहा है। और दूसरा मेजर कंसर्न है वैक्सीन के वेस्टेज का। हाँ यार एक्सपायरी डेट के बाद तो वो वैक्सीन तो वेस्ट हो जाएगी ना, इसलिए उनको रीयूज करने के लिए ये सब जुगाड़ किया जा रहा है। अब ये तो रहे सरकारी अपडेट्स, मेरा इस पे क्या ओपिनियन है, मेरा क्या मानना है, मेरे पर्सनल थॉट्स क्या है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखो कोई भी चीज़ जब एक्सपायर हो जाती है ना, खास करके वो मेडिसिन हो, तो अपन सौ बार सोचते हैं वो लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। ऑन पेपर भले ही चाहे कोई भी कुछ भी बताए, बट फिर भी एक ऐसी चीज़ जिसकी वैलिडिटी खत्म हो चुकी है, जो अपने बॉडी के अंदर जाने वाली है, वो बहुत सेंसिटिव मैटर हो जाता है। फिर चलो कोई टैबलेट होती, कैप्सूल होती तो मान लेते, पर ये एक वैक्सीन है, ये अपने सीधे ब्लड स्ट्रीम में जाने वाली है और जो इंजेक्टेबल्स होते हैं वो फार्मास्यूटिकल्स में हाईली सेंसिटिव प्रोडक्ट समझे जाते हैं। यानी कि इंजेक्टेबल्स को लेके कोई आपको अश्योर कर रहा है कि 99.9% ये सेफ है, तो भी 0.1% वो अनसेफ हो सकती है। ये 0.1% भी बहुत भारी पड़ सकता है। एक्सपायर्ड वैक्सीन की सेफ्टी को लेकर सरकार और कई सारे एक्सपर्ट्स बता रहे कि एक्सपायर होने के बाद भी ये वैक्सीन इफेक्टिव है, यानी कि इसकी एफिकेसी के बारे में बात हो रही, सेफ्टी के बारे में उतना एम्फसाइज करके कोई बात नहीं कर रहा। देखो एक वैक्सीन के अंदर नो डाउट जो इम्यूनिटी जनरेट करने की चीज़ें होती है, जैसे कि डेड वायरस या फिर मॉडिफाइड एडिनोवायरस वेक्टर, उनके बारे में बात करना सही है, समझता है, जस्टिफाइड है। बट जो एडजुवेंट्स होते हैं, यानी कि कुछ ऐसे सब्सटेंस जो वैक्सीन की एफिकेसी को बढ़ाते हैं, उनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, जो कि मुझे कंसर्न लगता है पर्सनली। इस वीडियो के पीछे ये मकसद नहीं कि भारत का जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है उसे बदनाम करना, नहीं। देखो, आप एक रिस्पॉन्सिबल कंज्यूमर हो, आपकी जेब से पैसे जाने वाले। मैंने खुद ने वैक्सीन का एक डोज पैसे भर के लिया है, तो एज ए रिस्पॉन्सिबल कंज्यूमर आपको आपके प्रोडक्ट के बारे में पता होना चाहिए जो कि आपके बॉडी के अंदर जाने वाला है। वैसे इतनी प्रेशियस वैक्सीन आखिर वेस्ट कैसे हुई, कौन है इसका जिम्मेदार, हु इज अकाउंटेबल?
मैं जवाबदेह हूं, I am accountable.
हाँ, मोदी जी ने बिल्कुल सही कहा है, अगर फ्री वैक्सीन का क्रेडिट ले सकते हैं तो एक्सपायर्ड वैक्सीन का क्यों नहीं?
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
अब ये आपका कॉल है कि आप क्या करते हो, आप एक्सपायर्ड वैक्सीन लेने के लिए अग्री करते हो या आपके क्या थॉट्स है, नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके मुझे बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
हमारी पावर है, हमारी पावर है। जब तक हम कह रहे थे करो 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 तो कह रहे थे तुम करो, आज हमने कर दिया तो कह रहे हम करेंगे, तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?